नमस्कार, मैं डॉक्टर अजीत भारती आज फिर आपके लिए एनसीईआरटी कक्षा दसवीं क्षितिज काव्य खंड अथवा काव्यांश पाठ चार। पाठ का नाम है आत्मकथ्य, जिसके कवि हैं जयशंकर प्रसाद के प्रश्न उत्तर लेकर आया हूँ। तो ये देखो पाठ कई राज्यों में जो एनसीईआरटी जहां जहां चलती है कक्षा दसवीं में या फिर अन्य कक्षाओं में, तो वहां के लिए महत्वपूर्ण होने वाले हैं। तो चलो फिर शुरू करते हैं। तो अब आता है पहला प्रश्न नंबर पहला। तो प्रश्न नंबर पहले में क्या कहा गया है? कवि आत्मकथ्य लिखने से क्यों बचना चाहता है? ये ध्यान रखो, कवि आत्मकथ्य लिखने से क्यों बचना चाहता है। जब कवि से उनके मित्रों ने कहा कि आप अपने आत्मकथ्य के बारे में लिखो, तो वो अपने बचा उन्होंने ना लिखने का कारण बताया। तो ये आपके सामने जयशंकर ये प्रसाद का चित्र है। अब आते हैं उत्तर पर। तो उत्तर हम इस प्रकार से लिखेंगे। उत्तर, कवि आत्मकथ्य लिखने से इसलिए बचना चाहते हैं क्योंकि पहला बिंदु दिया है, आत्मकथा लिखने के लिए अपने मन की कमियों का उल्लेख करना पड़ता है। देखो, उन्होंने कहा कि जब कोई भी व्यक्ति आत्मकथा लिखता है तो उसमें अपनी खूबियों के साथ कमियों को भी लिखता है और शायद कभी अपनी कमियों को किसी के सामने प्रस्तुत नहीं करना चाहते थे। फिर दूसरा बिंदु है, अपने सरलता के कारण उसने कई बार धोखा भी खाया। उनका मानना है कि उनका स्वभाव सरल है, इसलिए उनके साथ कई बार धोखा हुआ है। फिर आता है बिंदु तीन, वह अपने व्यक्तिगत जीवन को उपहास का कारण नहीं बनना बनाना चाहते थे। वो कहते हैं कि जो उनका व्यक्तिगत जीवन है, वो नहीं चाहते हैं कि ऐसा कुछ लिख जाए जिससे लोग उनका उपहास या मजाक उड़ाने का प्रयास करें। चौथा बिंदु है आपके सामने, जीवन में बहुत सारी पीड़ादायक घटनाएं हुई हैं, उन्हें याद करने से घाव फिर से हरे हो जाएंगे। उनका कहना है कि उनके जीवन में बहुत सारी ऐसी घटनाएं घटित हुई हैं जिन्होंने सिर्फ उनको दुख पहुंचाया, इसलिए वो उन घटनाओं को फिर से याद करके अपने आप अपने जो घाव हैं, अपनी जो यादें हैं, उनको फिर ताजा करके दुखी नहीं होना चाहते हैं। फिर आता है चौथा बिंदु। तो चौथा बिंदु में नहीं, पांचवा बिंदु। पांचवें बिंदु में आप लिखेंगे कवि अपने व्यक्तिगत अनुभवों को दुनिया के सामने व्यक्त नहीं करना चाहता है। फिर उन्होंने कहा कि आत्मकथा ना लिखने का कारण एक ये भी है कि मैं नहीं चाहता हूं कि मेरे जीवन में जो कड़वे और मीठे यानी अच्छे बुरे जो अनुभव हुए हैं मैं उनके सामने प्रस्तुत करूं। बहुत सारे लोग ऐसा नहीं करना चाहते, तो कवि भी उनमें से एक है। तो इस प्रकार से ये आपके पांच बिंदु हो गए प्रश्न नंबर एक में। अब आता है फिर प्रश्न नंबर दूसरा। तो दूसरा इस प्रकार है, आत्मकथा सुनने के संदर्भ में अभी समय भी नहीं, कवि ऐसा क्यों कहता है? अब फिर से प्रश्न समझ लो, प्रश्न में कहा कि, कि atmakatha सुनाने के संदर्भ में अभी समय भी नहीं है। कवि ऐसा क्यों कहता है? वो कहते हैं अभी समय नहीं आया कि मैं अपने atmakatha लोगों के सामने प्रस्तुत करूं। अब ऐसा क्यों कहते हैं? तो ये युवा अवस्था में जयशंकर प्रसाद का फोटो लगा हुआ है। अब आते हैं हम उत्तर पर। तो उत्तर हम इस प्रकार से लिखेंगे, पहले लिख देंगे उत्तर, फिर लिखेंगे कवि को लगता है कि atmakatha लिखने का अभी ठीक समय नहीं हुआ, क्योंकि अब उन्होंने बिंदु दिए कि उसका कारण क्या है कि अभी क्यों नहीं लिखना चाहता हूं। तो उत्तर इस प्रकार से लिखेंगे, कवि का जीवन दुख और अभावों से भरा रहा है, मुश्किल से कवि को अपनी पुरानी वेदना से मुक्ति मिली है। ये कहा गया कि कवि का जो जीवन है उसमें हमेशा दुख ही दुख रहे हैं, अभाव से भरा रहा। अभाव का मतलब है उनको किसी न किसी चीज की कमी बनी रही, यानी उनके जीवन में हमेशा रिक्तता, खालीपन ज्यादा रहा। तो मुश्किल से कवि को अपनी पुरानी वेदना से मुक्ति मिली, यानी वो वे अपनी पुरानी यादों को बहुत मुश्किल में भूल पाए हैं। फिर बिंदु आएगा आपका दूसरा। तो दूसरे बिंदु में उत्तर इस प्रकार रहेगा, atmakatha लिखकर कवि अपने मन में दबे हुए कष्टों को याद करके दुखी नहीं होना चाहता है। आगे कवि कहते हैं कि मैं atmakatha लिखकर मेरे मन में बहुत सारे ऐसी दुख भरी कहानियां या कष्ट हैं, मैं उन्हें किसी के सामने लिखकर या बताकर बताना नहीं चाहता हूं, क्योंकि उनसे सिर्फ दुख ही या तकलीफ मिलती है। बिंदु नंबर आता है तीन। तो कवि को ऐसा लगता है कि अभी ऐसी कोई उपलब्धि नहीं मिली है जिसे वह लोगों के सामने प्रेरणा स्वरूप रख सके। फिर आगे कहते कि कवि स्वयं कहते कि मैंने अभी कोई ऐसी उपलब्धि या अचीवमेंट नहीं किया है जिससे मैं लोगों को प्रेरणा दे सकूं, या हमारे ऐसी कोई उपलब्धियां नहीं जिससे लोग प्रेरित हो सकें, इसलिए वो atmakatha नहीं लिखते हैं। तो ये तीन बिंदु हो गए। अब आता है प्रश्न नंबर तीसरा। तो तीसरा कुछ इस प्रकार से दिया हुआ है, स्मृति को पाथेय बनाने से कवि का क्या आशय है? स्मृति का अर्थ होता है यादें और पाथेय का अर्थ होता है रास्ता यानी मार्ग। तो ये देखो जयशंकर प्रसाद का फिर चित्र आ गया। अब उत्तर हम कैसे इसका लिखेंगे उसके बारे में समझ लेते हैं। तो उत्तर पाथेय अर्थात रास्ते, रास्ते का भोजन या सहारा, है ना। पाथे का रास्ते का भोजन भी होता है या सहारा, तो यहां पर आएगा सहारा। और सहारा क्या? यादें। तो पाथेय यात्रा में यात्री को सहारा देता है। स्मृति को पाथेय बनाने से कवि का आशय स्मृति के सहारे जीवन जीने से है। कवि की प्रेयसी उससे दूर हो गई है। कवि के फिर आगे रहेगा, मन में, मन कवि के मन मस्तिष्क पर केवल उसकी स्मृति ही है। इन्हीं स्मृतियों को कवि अपने जीवन का सहारा बनाना चाहता है। अब इस उत्तर को समझ लो। देखो, कवि ने यह कहा है कि उसकी जो प्रेसी थी उससे क्या होगी, दूर हो गई, या फिर हो सकता कि उसको छोड़कर चली गई, ये भी हो सकता कि उसकी मृत्यु हो गई। प्रेसी का अर्थ यहाँ पर प्रेम का भी है, उसकी पत्नी भी हो सकती है, है ना। वैसे छोड़ के तो नहीं गई होगी, लेकिन यही है कि उसके साथ रही होगी और जल्द बहुत ही कम समय में उसकी मृत्यु हो गई होगी या निधन हो गया होगा। तो कहते अब सिर्फ उसके मन मस्तिष्क में उसकी क्या यादें ही बची है, अब उसी यादों के सहारे वो पूरा जीवन काटना चाहते हैं या चलाना चाहते हैं। अब आता है प्रश्न नंबर चार दशमलव एक, इसमें कहा गया भाव स्पष्ट कीजिए। तो क्या भाव स्पष्ट करना है? मिला कहाँ वह सुख जिसका मैं स्वप्न देख कर जाग गया, आलिंगन में आते आते मुस्कुरा कर जो भाग गया। इसको फिर से एक बार पढ़ लो। मिला कहाँ वह सुख जिसका मैं स्वप्न देख कर जाग गया। अब इसका अर्थ मैं संक्षेप में बता दूं। कहता है मैं जिसका स्वप्न देख कर ए, का किया जागता था उसका मिला कहाँ वह सुख। तो कहते मुझे उसमें कोई सुख नहीं मिला। आलिंगन में आते आते मुस्काकर जो भागे, कहते मेरे पास सुख आते आते मुझसे दूर हो जाता था। अब इसका ठीक से अर्थ समझ लेते हैं। देखो, मान लो कि ये कवि है और ये उनकी प्रेमिका, प्रेयसी या पत्नी है। अब उत्तर इस प्रकार से इसका लिखेंगे। कैसे? कवि कहना चाहता है कि जिस प्रेम के कवि सपने देख रहे थे वो उन्हें कभी प्राप्त नहीं हुआ। कवि ने जिस सुख को कल्पना की थी वह उसे कभी प्राप्त न हुआ और उसका जीवन हमेशा उस दुख से वंचित ही रहा। कौन से दुख से वंचित रहा? इस दुनिया में सुख छलावा मात्र है। हम जिसे सुख समझते हैं वह अधिक समय तक नहीं रहता है, स्वप्न की तरह जल्द ही समाप्त हो जाता है। अब इसको हम समझ लेते हैं, किसको? उत्तर को। तो देखो, कवि कहना चाहते हैं कि जिस प्रेम के कवि सपने देख रहे थे वे कभी प्राप्त नहीं होते हैं, उनका ऐसा मानना है। क्यों? क्योंकि वो कहते हैं कि जिस सुख की कल्पना की थी, यानी उन्होंने जिसकी कल्पना की थी कि मुझे ये ये सुख जीवन में मिलेंगे, लेकिन वो सारे दुख उनसे हमेशा दूर, ये सुख दूर जाते रहे और अर्थात वंचित होते रहे। तो वो कहते हैं कि इस दुनिया में सिर्फ़ छलावा मात्र है। कहने का मतलब यह कि उनके मित्रों ने क्या हमेशा उनके साथ किया, छल ही किया। उन्होंने सोचा होगा कि मित्र रहेंगे तो हमारे दुख हैं वो दूर हो जाएँगे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। फिर आता है चार दशमलव दो का भाव स्पष्ट करो। दिया जिसके अरुण कपोलों की मतवाली सुंदर छाया में अनुरागनी उषा लेती निज स्वाग मदमाया में। तो यहाँ पर देखो आपके क्या वो कविता की कुछ लाइनें प्रस्तुत की गई और कहा इसका भाव स्पष्ट कीजिए। देखो इसका समझ लो, कहते जिसके अरुण कपोलों की मतवाली सुंदर छाया, वो कहते मेरी नायिका के जो गाल थे वो इतनी मतवाले और सुंदर थे, अनुरागनी उषा लेती थी निज सुहाग मधुमाया में। कहते जो सुबह सुबह ये सूर्य निकलता है, ये देखो इसके लिए कहा गया अनुरागनी उषा, यानी ये सुबह सुबह जो सूर्य निकलता है, कहते हैं निज सुहाग मद छाया में, कहते उसकी जो लालमा है वो हमेशा हमारी जो ये नायिका थी उसके गालों से ही क्या करती थी, उसकी सुंदरता को लेकर वो सुबह होती थी। अब आगे हम इसको समझ लेते, लिखेंगे इसको कैसे, तो उत्तर हम इसका इस प्रकार से लिखेंगे। कवि अपनी प्रेयसी के सौंदर्य का वर्णन करते हुए कहता है कि प्रेममयी भोर बेला भी, प्रेममयी भोर, भोर का अर्थ होता है सुबह, बेला यानी सुबह के समय, अपनी मधुर लालमा उसके गालों से लिया करती थी। कवि की प्रेमिका का मुख सौंदर्य उषाकालीन लालमा यानी सुबह के समय सूर्य की लालमा वाला दृश्य से भी बढ़कर था। अब ऐसे समझ लो कवि क्या कर रहा है, कवि कह रहा है कि जो उसकी प्रेमिका थी या प्रेयसी थी, मान लो उसकी ये प्रेयसी है, ये, ये बैठी हुई है, ठीक है, कहते इसके जो गाल लाल थे, जो सुबह सूर्य निकलता है जो उसमें ये लालमा दिखाई दे रही, कभी कहता था कि ऐसा लगता था कि ये जो लालमा सूर्य लिए है ये हमारी प्रेमिका से उधार ले लेता हो लेता हो। अर्थात वो कहता कि हमारी प्रेमिका के जो गाल थे वो सूर्य के सुबह के दृश्य से भी ज्यादा सुंदर थे। तो अपनी प्रेमिका के सौंदर्य का यहाँ चित्रण किया। अब आता है प्रश्न नंबर पांच। तो पांच में दिया उज्जवल गाथा कैसे गाओ मधुर चांदनी रातों की, कथन के माध्यम से कवि क्या कहना चाहता है। ये दिया कि इस प्रश्न के माध्यम से कवि क्या कहना चाहता है। ये देखो चित्र बना है भगवान श्री का और राधा का। अब आते हैं उत्तर कैसे हमें लिखना है। उत्तर इस प्रकार से लिखेंगे, कवि यह कहना चाहता है कि अपनी प्रेयसी अथवा पत्नी के साथ बिताए गए क्षणों को वह सबके सामने कैसे प्रकट करे। फिर आगे लिखते हैं वो वो क्या हमें लिखना रहेगा, जीवन के कुछ अनुभवों को गोपनीय रखना ही उचित होता है। ऐसी यादों को वह सबके सामने प्रस्तुत कर अपनी हंसी नहीं उड़ाना चाहता है। अतः वह अपने जीवन की मधुर स्मृतियों को अपने तक ही सीमित रखना चाहता है। ये हो गया। अब इसको समझ लो, सीधे सीधे समझ लो। वो कहते, कवि क्या कहते हैं, उनका ये कहना है कि जो हमारी पत्नी थी, हमने उसके साथ कुछ सुख के क्षण बिताए थे, ठीक, अब वह शायद है नहीं, या फिर वो कहते मैंने उसके साथ जो सुख के क्षण बिताए थे मैं उसे गोपनीय यानी गुप्त रखना चाहता हूं, लोगों के सामने हम प्रस्तुत नहीं करा, करना चाहते। क्यों? हो सकता कि वह हमारी उन बातों को उस बिताए गए जो समय अगर हम सबके सामने प्रस्तुत करेंगे तो हो सकता कि बहुत सारे लोग उसकी क्या करेंगे, हंसी उड़ाएंगे, मजाक उड़ाएंगे, उसमें कमियां निकालेंगे। इसीलिए मैं उन्हें निजी रखना चाहता हूं, किसी के सामने प्रस्तुत नहीं करना चाहता हूं। प्रश्न नंबर छह, छह में दिया हुआ है कि आत्मकथ्य कविता की काव्य भाषा की विशेषताएं उदाहरण सहित लिखिए। अब जब देखो पूछा जाए काव्य भाषा की विशेषताएं, तो इसका अर्थ ये होता है जो कविता है उसकी भाषा की विशेषताएं क्या है, आपको ये लिखना रहेगा। तो उत्तर इस प्रकार से रहेगा, आत्मकथ्य की विशेषताएं निम्न है। पहला, प्रस्तुत कविता में कवि ने खड़ी बोली हिंदी भाषा का प्रयोग किया है, ये हो गया, ठीक है। तो ये एक तो यही विशेषता होगी। अब कैसे ये स्पष्ट करोगे, यह लोग करते ही रहते हैं अपना व्यंग मलिन उपहास, तो ये कैसी खड़ी बोली भाषा का है। फिर इसमें दिया हुआ है आगे, अपने मनोभावों को व्यक्त कर उसमें सजीवता लाने के लिए कवि ने जीवन नहीं नवीन बिंबों का प्रयोग किया है। जैसे जिसके अरुण कपोलों की मतवाली सुंदर छाया में अनुरागिनी ऊषा लेती थी निज सुहाग मदमाया में। तो क्या कहा गया, मनोभावों को व्यक्त कर उसमें सजीवता, यानी उनके मन में जो भाव थे उसको प्रस्तुत करके क्या करता, प्रस्तुत किया, और ऐसा लगता है बिल्कुल सजीव, यानी हमारे सामने घटित हो रहा। दूसरा बिंदु दिया है, फिर लिखेंगे प्रस्तुत कविता में कवि ने नवीन शब्दों का प्रयोग किया। नवीन शब्दों का अर्थ होता है नए शब्दों का प्रयोग करना। यह विडंबना अरि सरलते तेरी हंसी उड़ाऊं मैं, भूले अपनी या प्रवचना औरों की दिखलाऊं मैं। ये उड़ाऊं मैं होगा, मैं नहीं होगा, ठीक है। अब आगे यहाँ विडंबना प्रवंचना जैसे नवीन शब्दों का प्रयोग किया गया है, जिससे काव्य में सुंदरता आई है। काव्य में सुंदरता आई का मतलब नए नए शब्दों का प्रयोग करने से कविता सुंदर बन जाती है। तीसरा बिंदु इस प्रकार लिख सकते हैं, मानवीकरण शैली का मानवेतर पदार्थों का मानव की तरह सजीव बनाकर प्रस्तुत किया गया है। वो ये कहते हैं जो वस्तुएं हैं या फिर मानवीय जो भावनाएं उनको सजीव रूप में चित्रण किया गया, यानी मनुष्यों की तरह कार्य करते दिखाया गया। जैसे थकी सोई ऐ मेरी मौन व्यथा, अरे सरलता तेरी हंसी उड़ाऊं मैं, है ना। थकी सोई है मेरी मौन व्यथा, यानी उन्होंने अपनी मौन व्यथा को में क्या किया, मानवीकरण किया है। अब आगे तो उनकी कविता में मानीकरण का प्रयोग किया गया, ये लिख सकते अलंकारों के प्रयोग से काव्य सौंदर्य बढ़ गया, यानी जो कविता उसमें अलंकारों का प्रयोग किया जिससे क्या होता है, काव्य का सुंदर यानी कविता की सुंदरता बढ़ जाती है। जैसे दिया खिल खिलाकर आते आते में पुनरुक्त अलंकार का प्रयोग किया गया है। फिर दूसरा दिया अरुण कपोलों में रूपक अलंकार है। मेरी मौन अनुरागी ऊषा में अनुप्रास अलंकार है। तो अलंकार से भी कविता क्या होती है, सुंदरता बढ़ जाती। इस तरह से ये जो जयशंकर प्रसाद की आत्मकथा कविता उसके ये काव्य सौंदर्य समाप्त हुए। अब आता है प्रश्न नंबर सात। तो सात में दिया कि कवि ने जो सुख स्वप्न, सुख का स्वप्न देखा था उसे कविता में किस रूप में अभिव्यक्त किया है। प्रश्न ऐसे समझो कि कवि ने जो सुख वाले स्वप्न देखे थे उसे कविता में किस रूप से तरह से प्रस्तुत किया है। तो उत्तर ये देखो, एक चित्र बना हुआ है, जो नायक नायिका है, देखो ये बैठे हुए साथ में, ये चंद्रमा निकली है और शाम का यानी रात्रि का समय, ये देखो खड़े ये आपस में बातें कर रहे हैं। तो ये चित्रों के माध्यम से भी हम समझ सकते हैं कि इसी तरह जैसे इसमें चित्र बने हैं, जो कवि है और उसकी प्रेम का साथ रहे होंगे। अब उत्तर कैसे लिखेंगे? कवि ने जो सुख सुख का स्वप्न देखा था उसे वह अपनी प्रेसी नायिका के माध्यम से व्यक्त करते हैं। कवि कहता है कि नायिका स्वप्न में उसके पास आते जाते आते जाते कर नहीं, आते जाते नहीं होगा, यहाँ पर उत्तर होगा आते आते मुस्कुरा कर भाग गई। कवि कहना चाहता है कि जिस प्रेम के कवि सपने देख रहे थे उन्हें कभी प्राप्त नहीं हुआ। कवि ने जिन सुख की कल्पना की थी वह उसे कभी प्राप्त न हुआ और उसका जीवन हमेशा उस सुख से वंचित ही रहा। इस दुनिया में सुख छलावा मात्र है, हम जिसे सुख समझते हैं वह अधिक समय तक क्या होता है, नहीं रहता है, स्वप्न की तरह जल्दी समाप्त हो जाता है। अब इसको हम समझ लेते हैं। देखो प्रश्न क्या था, उसमें यह कहा गया था कि उन्होंने जो स्वप्न देखा था सुख का उसे किस रूप में प्रस्तुत किया है। तो ध्यान रखो, कवि कहते कि मैं अपनी प्रेमिका के नायिका के माध्यम से ये प्रस्तुत करना चाहता हूं कि मैंने उसके साथ बहुत सारे सुख वाले क्षण बिताए, लेकिन कहते सुख बहुत समय तक नहीं रहता है और बहुत ही जल्दी हमारे सुख किसमें हो गए, दुख में बदल गए। इसलिए उनको लगने लगा कि जो सुख थे वो स्वप्न की तरह थे, जल्दी ही समाप्त हो जाता है और ऐसा लोगों के जीवन में भी होता है। अब आते हैं रचना और अभिव्यक्ति वाले प्रश्न। तो प्रश्न नंबर दिया है पहला रचना और अभिव्यक्ति में, इस कविता के माध्यम से प्रसाद जी के व्यक्तित्व की जो झलक मिलती है उसे अपने शब्दों में लिखिए। तो इसका उत्तर हम इस प्रकार से लिखेंगे। ये देखो बना हुआ है चित्र, तो यह जयशंकर प्रसाद और ये प्रेमचंद, तो दोनों के युवा अवस्था वाले चित्र हमने आपके सामने प्रस्तुत किए हैं। अब उत्तर इसका कैसे लिखेंगे? तो उत्तर लिखकर लिखेंगे, इस कविता को पढ़कर प्रसाद जी के व्यक्तित्व की ये विशेषताएं हमारे सामने आती हैं। तो कौन कौन सी विशेषताएं सामने आती हैं? पहला बिंदु, सरल और भोले, यानी उनका स्वभाव कैसा था? सरल और भोले थे। तो उसके अंतर्गत लिखेंगे, प्रसाद जी एक सीधे साधे व्यक्तित्व के इंसान थे, उनके जीवन में दिखावा नहीं था, उनके मित्रों ने उनके साथ छल किया, फिर भी वे भोलेपन में जीते रहे। पर ये समझ में आ गया, कहते उनका स्वभाव कैसा था? सरल। तो देखो संसार में जो व्यक्ति सरल स्वभाव के होते, भोले स्वभाव के, उनके साथ हमेशा लोग अक्सर छल ही करते हैं। दूसरा बिंदु इस प्रकार से रहेगा, गंभीर और मर्यादित। वे अपने जीवन के सुख दुख को लोगों पर व्यक्त कर स्वयं को हंसी का पात्र नहीं बनाना चाहते हैं। कहने का मतलब यह कि बहुत ही सिंसियर यानी गंभीर स्वभाव के व्यक्ति थे और मर्यादित, यानी वो एक सीमा तक ये मानते थे कि हमें अपने सारे सुख दुख लोगों के सामने प्रस्तुत नहीं करना चाहिए, नहीं तो लोग क्या करते हैं, उसको उपहास करते हैं या उसका मजाक उड़ाते हैं। तीसरा बिंदु हम लिखेंगे, प्रसाद जी का स्वयं को दुर्बल इंसान कहना उनकी विनम्रता प्रकट कहता है। अर्थात ये कहा गया है कि जो प्रसाद जी हैं वो स्वयं को कैसे कहते हैं, बहुत ही कमजोर मानते हैं, और ऐसा कहना उनकी क्या विनम्रता को प्रकट करता। क्यों विनम्रता को प्रकट करता? क्योंकि ये तो अपने समय के बहुत बड़े कवि थे और बहुत बड़ा कवि अपने आप को बहुत छोटा समझे तो इसका मतलब ये उसका बड़प्पन या विनम्रता ही कहलाएगा। अब ये देखो फिर चित्र बने हैं। अगला प्रश्न है, आप किन व्यक्तियों की आत्मकथा पढ़ना चाहेंगे और क्यों? तो ये आप अपने मन से प्रश्न लिख उत्तर लिख सकते हैं। आप जिसे बहुत अच्छा मानते हो उस व्यक्ति का नाम लिख दीजिएगा और फिर क्यों आत्मकथा पढ़ना चाहेंगे उसका कारण लिख दीजिएगा। तो हमने यहाँ तीन चित्र प्रस्तुत किए हैं, एक तो ये सुभाष चंद्र नेताजी और ये प्रेमचंद और अब्दुल कलाम। तो इनमें से कोई भी हो सकता है जो आपको अच्छा लगता हो, उसका नाम लिखो और हम उसके बारे में कारण लिखें। तो उत्तर लिखेंगे, हमें मान प्रसिद्ध और कर्मठ लोगों की आत्मकथा पढ़कर उनसे शिक्षा ग्रहण करनी चाहिए। हमें देश प्रेमी, क्रांतिकारी लेखक, कलाकार आदि की आत्मकथाएं पढ़नी चाहिए। उनके बारे में पढ़कर हमें यह पता चलेगा कि उन्होंने सफलता कैसे प्राप्त की है और किन मुसीबतों का सामना करना पड़ा है और कैसे मुकाबला किया है। तो देखो उत्तर में सारे ले लिए गए, उसमें आप चाहो तो किसी एक का नाम लिखकर उत्तर लिख सकते हो और चाहो तो इस तरह से लिख सकते हो कि हम हमेशा उनकी आत्मकथा पढ़ना चाहेंगे जो जिनको देश से प्रेम, जो देश प्रेमी है, जिन्होंने देश के लिए संघर्ष किया, उन क्रांतिकारियों के लिए जो देश के लिए क्या हो गए, शहीद हो गए, उन लेखकों के लिए जिन्होंने अपनी लेखनी से पूरे देश में परिवर्तन ला दिया। तो हम ऐसे ही लोगों को पढ़ना चाहेंगे, आत्मकथा पढ़ना चाहेंगे। क्यों? क्योंकि ये भी जानना चाहेंगे कि कैसे उन्होंने मुसीबतों में संघर्ष किया और वो आगे बढ़े। अब प्रश्न नंबर आता है आपका तीसरा। तो तीसरे प्रश्न इस प्रकार से है, कोई भी अपनी आत्मकथा लिख सकता है, उसके लिए विशिष्ट या बड़ा होना जरूरी नहीं। हरियाणा राज्य के गुड़गांव में घरेलू सहायिका के रूप में काम करने वाली बेबी हालदार की आत्मकथा बहुतों के द्वारा सराही गई। आत्मकथ आत्मकथात्मक शैली में अपने बारे में कुछ लिखी है। देखो यहाँ पर दिया गया है कि जो आत्मकथा है कोई भी व्यक्ति लिख सकता है। यहाँ तक कि हरियाणा राज्य की एक घर में काम करने वाली जो महिला थी जिसका नाम था बेबी हालदार, उसने भी बहुत आत्मकथाएं लिखी और वह संसार में या जगत में बहुत प्रसिद्ध हुई। तो उत्तर हम इस प्रकार से लिख सकते हैं, जैसे उत्तर ये रहा। उत्तर जैसे मेरा नाम विनायक कटियार है, मैं तेरह साल का हूँ, मैं गांव में अपने माता पिता और बड़ी बहन के साथ रहता हूँ। हमारा जीवन बड़ा ही कष्टमय है। मेरे गांव में किसी भी प्रकार की कोई मूलभूत सुविधा, मूलभूत सुविधा सुविधा हम किसे कहते हैं, बिजली, पानी, स्कूल, अस्पताल आदि को ठीक ना होने के कारण यहाँ का जीवन बड़ा ही कष्टप्रद है। मेरे गांव में यहाँ पर मैं एक बार आएगा, कोई विद्यालय ना होने के कारण हमें करीब पाँच किलोमीटर पैदल जाना पड़ता है। फिर आगे हम इसके लिखेंगे कि मुझे पढ़ाई के साथ खेत में माता पिता का हाथ भी बटाना पड़ता है। हमारा पूरा परिवार कृषि पर ही केंद्रित है, इसलिए खेतों में बहुत मेहनत करनी पड़ती है। मैं और मेरे मित्र सुबह बड़ी जल्दी उठकर नदी से पानी भरकर लाते हैं, उसके बाद विद्यालय के लिए जाते हैं। रोज विद्यालय से घर के रास्ते में एक मंदिर पड़ता है। मैं और मेरे मित्र रोज उस मंदिर में जाते हैं। हमारी रास्ते भर शरारतें चलती रहती हैं। शाम के समय विद्यालय से लौटते समय हमें जंगल से सूखी लकड़ियां बटोर कर लानी पड़ती हैं और हमारे पशु के लिए हरा चारा भी लाना होता है। मेरा लक्ष्य है कि मैं उच्च शिक्षा प्राप्त कर अपने गांव की तस्वीर बदलूंगा और अपने माता पिता के सपनों को सच करूंगा। मेरे माता पिता मुझे एक अच्छा डॉक्टर बनाना चाहते हैं। मैं गांव के पास में अस्पताल ना होने के कारण, यानी गांव में पास में अस्पताल ना होने के कारण, यानी मेरे गांव में अस्पताल ना होने के कारण सभी को बीमारी के समय काफी कठिनाई का सामना करना पड़ता है, इसलिए मैं भरपूर मेहनत करना चाहता हूं। तो इस प्रकार से आप देखो, अगर आप सच में जीवन में कठिन समय से गुजर रहे हो, आपको बहुत संघर्ष करना पड़ रहा हो। ठीक ऐसे जैसे बहुत सारे बच्चे देखो स्कूल जाते हैं इस तरह से, बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो स्कूल जाने के बजाय बेचारे काम पर जाते हैं, लकड़ियां जंगल से लाते हैं। तो इस प्रकार से आप अपनी atmakatha लिख सकते हो, है ना। अगर ना लिखना है तो इसी तरह से ये काल्पनिक आप लिख सकते हैं जैसे मैंने इसमें लिखा है। या तो ये हो गया आपका पाठ आत्मकथ्य, जिसके कवि जयशंकर प्रसाद, जो आपकी कक्षा दसवीं एनसीईआरटी और सीबीएसई बोर्ड और अलग-अलग राज्यों में चलती है। तो उस इस पाठ के हमने आपके सामने पाठ जो प्रश्न उत्तर हैं वो प्रस्तुत किए और समझाने का भी प्रयास किया। अगर उसके पश्चात भी किसी प्रकार का कोई डाउट हो, समझ में नहीं आए तो कमेंट करके हमें अवश्य बताइएगा। और बहुत ही एक दो दिन में ही मैं इस कंटेंट को यानी इस पाठ के प्रश्न उत्तर को W W dot hindi bharti dot in पर भी भेज दूंगा और इसकी जो डिस्क्रिप्शन है यहाँ पर हम लिंक दे देंगे और आप यहाँ जाकर इसको देख सकते हैं और देखकर लिख भी सकते हैं, पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। तो फिर आज के लिए इतना ही। अब हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।